बेगमगन स्वास्त योजनाव की समीक्षा बैठकली CHMO ने और अस्पताल का किया निरिक्षण दिये आवशक निर्देश बेगमगन भारत सरकार की राष्टिये स्वास्त मिसन का सोबारम 13 में किया गया था जिसकी उप मिसन और रूप में राष्टिये ग्रामिर स्वास्त मिशन और सहरी स्वास्त मिशन को सामिल किया गया इस कारिक्रम के मुख घटक में प्रजनन मातर नबजाद सिसू बाल एबम किसोर अबस्ता स्वास्त और संक्रमक रोगों को ग्रामिर और सहरी छेतरों को स्वास्त प्रडाली को मजबूत बनाना है आप सभी को यह सुनिश्चित करना है कि निया संगत सस्ती और गणबत्ता योगत स्वास्त सेबाओं से कोई बंकचित न रहे लोगों के पती आपकी जवाब दई तैहो उक्त उद्गार जन्पत पंच्यात के सभागरार में राश्टिय स्वास्त योजनाओं की समिक्षा बैठक में CHMO राइसें डक्टर दिनेश खत्री ने ब्यक्त किये समिक्षा बैठक के बाद रिया चैमों ने सिवल अश्वताल का निरिक्षल करते हुए उन्होंने ड्रेसिंग रूम, ओटी रूम, डिलेवरी कक्ष, जच्चा बच्चा भरती कक्ष, मरीजों को भरती करने के रूम आदिका निरिक्षल किया उन्होंने लेब में लेदाने वाली भिविन जाचे एक्सरे रूम, टीका करने कक्ष, कोल्ड रूम आदिका भी निरिक्षल किया उन्होंने अस्पताल में विसेस रूप से साप सापाई रखने के निर्देश दिये उपस्तित कर्मिचारियों की समस्याओं को भी जाना, उनके निराकरन कनने का आश्वसन देने के उपरांत बापिस चले गए बिदीशा से हमारे संबाद्दातर रभी चोरश्या की रिपोर्ट महिला ने लगाया नायब तवसिलदार और उसके रीडर पर रिस्पत लेने का आरोप प्रिशासन मौन 25,000 की रिस्पत के मामले में उलजी नायब तवसिलदार नियती SDM ने दिये जाच के आदेश गंज बासोदा नटररन छेतर के नायब तवसिलदार नियती साहू और उनके रीडर पर हैमंत सिल्पकार और भूरी बाई पतनी श्वरगिये प्रान सिंग लोधी ने 25,000 रोपे की रिस्पत लेने का आरोप लगाया है महिला का कहना है कि पती की म्रत्तू होने के बाद पोथी नामांतरण के लिए आबेदन किया था लेकिन कई बार चक्कल लगाने के बाद काम नहीं हुआ तब नायब तवसिलदार के रीडर ने कौन सी मैडम है नियती साहू कि तो मैडम ने पैसे मांगे और किसी ने मांगे उनके तो फिर क्या आपने पैसे दे दिये कितने दिनों से चक्कर काट रही हैं आप तैसीर दो मैंगे